क्या कानून व्यवस्था सिर्फ आम लोगों के लिए है, बड़े लोगों के लिए नहीं? नमस्कार, मैं श्वेता और आप देख रहे हैं News4Nation. ये सवाल इन दिनों इसलिए किया जा रहा है क्योंकि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जिस गाड़ी से घूम रहे हैं, ट्रैफिक पुलिस जो है वो सिर्फ आम लोगों के लिए बनाई गई है, बड़े अधिकारियों के लिए नहीं, मुख्यमंत्रियों के लिए नहीं। क्योंकि Bihar Police जहां एक तरफ ट्रैफिक रूल्स तोड़ने को लेकर लगातार एक कड़े नियम बना रही है, एक दिन में एक महीने में लगातार पैसे वसूल कर रही है आम जनता से, वहीं मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की गाड़ी को लेकर अब आम जनता ही सवाल उठाते हुए नजर आ रही है। bihar में कानून का राज है, कानून सबके लिए एक समान है। नीतीश कुमार और उनकी पार्टी के नेता अक्सर इस बात को कहते हैं, लेकिन शुक्रवार को जो तस्वीर सामने आई है उसे देखकर हम कह सकते हैं कि नीतीश कुमार और उनकी पार्टी के नेता झूठ बोलते हैं। आम और खास के लिए नियम कानून अलग-अलग हैं। अगर विश्वास नहीं होता है तो मुख्यमंत्री की गाड़ी को ही देख लीजिए। नीतीश कुमार जिस गाड़ी से सवारी कर रहे हैं उसका Insurance फेल हो चुका है। वो पिछले पांच साल से सरकारी कागजात गवाही दे रहा है कि नीतीश कुमार की गाड़ी का Insurance फेल है। नीतीश कुमार शुक्रवार को सहरसा दौरे पर थे। पूर्व सांसद और बाहुबली नेता आनंद मोहन के दादा और चाचा की प्रतिमा का अनावरण करने के लिए पंचगछिया पहुंचे थे। नीतीश कुमार Patna से हेलीकॉप्टर से गए थे। हेलीपैड से प्रतिमा स्थल और आनंद मोहन के घर आने जाने के लिए Patna से उनके लिए खास गाड़ी सहरसा गई थी। मुख्यमंत्री के लिए Patna में सफारी गाड़ी की गई थी। गाड़ी का number B R zero one C J zero zero seven seven है। हेलीकॉप्टर से उतरने के बाद नीतीश कुमार इस गाड़ी में बैठे और सभा स्थल तक गए। नीतीश कुमार जिस गाड़ी में चल रहे थे उस गाड़ी के कागजातों की छानबीन की गई तो हैरान करने वाली जानकारी सामने आई। परिवहन मंत्रालय की ओर से ऑनलाइन मिली जानकारी के अनुसार गाड़ी नंबर का Insurance 2018 में ही फेल हो चुका है, यानी पांच साल से बिना Insurance की गाड़ी bihar में दौड़ रही है। ये गाड़ी Bihar Police के आईजी प्रोविजन के नाम से रजिस्टर्ड है। 2017 में इस बुलेट प्रूफ गाड़ी को खरीदा गया था। सवाल ये उठता है कि नीतीश कुमार के पुलिस गाड़ी का चालान क्यों नहीं काट रही, जबकि मोटर वाहन कानून के तहत किसी भी व्यक्ति को बिना Insurance की गाड़ी चलाने का अधिकार नहीं है। 2019 में देश में लागू हुए मोटर वाहन कानून के तहत बिना Insurance की गाड़ी चलाना अवैध है और कानून अपराध है।
अगर कोई बगैर Insurance की गाड़ी चलाता है और पकड़ा जाता है तो दो हजार रुपए का जुर्माना और तीन साल की जेल हो सकती है। तरफ जहां bihar सरकार कहती है कि कानून व्यवस्था आम हो या खास हो, सब लोगों के लिए एक समान है, तो वहीं दूसरी तरफ आए दिन तस्वीरें ऐसी निकल जाती है जिसके बाद कानून व्यवस्था पर सवाल उठना लाजमी है। साथ ही साथ आम जनता का सवाल करना भी जायज है। जायज इसलिए है क्योंकि जो आम जनता एक हेलमेट पहन नहीं पहनती है तो उनके ऊपर हजार रुपए का चालान काट दिया जाता है। आम जनता अगर रॉन्ग साइड चलती है तो उनके ऊपर 500 का चालान काट दिया जाता है। लेकिन मुख्यमंत्री nitish kumar बिना Insurance वाली गाड़ी से चल रहे हैं, वो भी पाँच साल से, लेकिन उस गाड़ी को लेकर ना तो कोई चालान काटी जाती है और ना ही इस गाड़ी को लेकर कोई सवाल उठाता है। आज हम आपसे पूछना चाहते हैं कि आपका क्या कुछ कहना है इस कानून व्यवस्था को लेकर आम लोगों के लिए और खास लोगों के लिए, हमारे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं।